हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं हूं Vickey Ranjan और आप देख रहे हैं टॉप गुरु। जी हां दोस्तों, पढ़ाई की दुनिया में आपका स्वागत है। आज हम लोग सेमेस्टर सिक्स का जो ज्योग्राफी पेपर है, ज्योग्राफी प्रैक्टिकल पेपर core और थर्टीन का क्वेश्चन नंबर टू, जिसमें हम लोगों को लिखना है इंडियन क्लाइनोमीटर के बारे में, भारतीय क्लाइनोमीटर, इसकी विस्तृत चर्चा हम लोग करेंगे और अपने फाइल में क्या-क्या लिखना है हम लोगों को उसके बारे में हम लोग जानेंगे। कौन-कौन से सवाल वाइवा में पूछे जाएंगे उसकी भी चर्चा करेंगे हम लोग। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का वीडियो। और सबसे पहले हम लोगों को जानना है इसमें इसका सामान्य परिचय कि इंडियन क्लाइनोमीटर होता क्या है। तो जी हाँ दोस्तों, इस क्लाइनोमीटर जो है, इस क्लाइनोमीटर का आविष्कार भारतीय सर्वेक्षण विभाग ने किया था। इसका आविष्कार जो है वह भारत के द्वारा किया गया था। भारत का जो सर्वेक्षण विभाग है उसी के द्वारा किया गया, इसीलिए इसका नाम पड़ गया भारतीय क्लाइनोमीटर। दोस्तों भारतीय क्लाइनोमीटर का जो दूसरा नाम है उसका वो है टेंजेंट क्लाइनोमीटर भी कहा जाता है। भारतीय क्लाइनोमीटर को टेंजेंट क्लाइनोमीटर भी कहा जाता है। दोस्तों इसमें क्या होता है तो अपेक्षाकृत दूर स्थित बिंदुओं की ऊंचाई ज्ञात करने के लिए हम लोग इस यंत्र का बहुत ज़्यादा उपयोग करते हैं। जो बिंदु हम लोगों से बहुत ज़्यादा दूर होती है उसको हम लोग क्या करते हैं तो इससे ज्ञात करने का काम करते हैं। चलिए, भारतीय क्लाइनोमीटर को मीटर, मीटर को प्लेन टेबल पर रखकर उपयोग किया जाता है। भारतीय क्लाइनोमीटर जो है हमारा, उसको किस पर रखा जाता है तो प्लेन टेबल पर रख लिया जाता है, उसके बाद इसका उपयोग किया जाता है। दोस्तों क्या चीज़ बताया जा रहा है तो सबसे जो मेन इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इंपॉर्टेंट जो हमारा ये पॉइंट है वह कौन सा है, ये वाला है। तो दोस्तों आपको वाइवा में पूछा जाएगा कि इससे किस प्रकार की वस्तुओं का मापन किया जाता है, इससे किस प्रकार की वस्तुओं का मापन करते हैं या फिर किस प्रकार की दूरी का मापन किया जाता है। तो जी हाँ दोस्तों, इसके द्वारा उन्नयन कोण, उन्नयन कोण का मतलब क्या होता है कि जब वस्तु आंख से ऊपर की हो, मतलब हम लोगों को जब ऊपर देखना पड़ता है उस समय कौन सा कोण बनता है दोस्तों, उन्नयन कोण बनता है। उन्नयन कोण का मतलब आपको समझा देता हूँ कैसे होगा उन्नयन कोण। देखिए ये जो है हमारा, ये क्या चीज़ है हमारा क्षैतिज तल है, और क्षैतिज तल से ये जो है मान के चलिए यहाँ पे हमारा कोई वस्तु रखा हुआ है, बी जो है क्या चीज़ है, कोई वस्तु है, ये यहाँ से हम लोग जो है वह देख रहे हैं। ये जो हमारा क्या है आँख है, यहाँ पे दोस्तों 90 डिग्री का कोण बन रहा है। अब देखिए ये जो हमारा यहाँ पे आँख है, ये हमारा क्या चीज़ है दोस्तों, आँख है। यहाँ पे यहाँ से हम लोग देखना शुरू कर रहे हैं। यहाँ से चलिए हम लोग देखना क्या करते हैं, प्रारंभ करते हैं। यहाँ से हम लोग देख रहे हैं। अब देखेंगे तो ऊपर हमारा आँख यहाँ पे है और वस्तु जो है इस जगह पे रखा हुआ है, इस जगह पे। तो यहाँ से हम लोगों को देखना पड़ेगा इधर की ओर।
तो इधर की ओर जब हम लोगों को देखना पड़ेगा ऊपर की ओर, तो यहाँ पे जो कोण बनेगा दोस्तों, यहाँ पे जो न्यून कोण बनेगा, मतलब 90 डिग्री से जो कम का कोण बनेगा, उसी को क्या चीज बोला जाता है, तो उसी को बोला जाता है उन्नयन कोण। ये वाला कोण को क्या बोला जाता है दोस्तों, उन्नयन कोण बोला जाता है, थीटा। चलिए अब हम लोग देखते हैं, तो पहला उन्नयन कोण को मापा जाता है कि जब वस्तु हमसे ऊपर हो, ठीक ना, उस समय हम लोग किसका उपयोग करेंगे, भारतीय क्लाइनोमीटर का उपयोग करेंगे। इसी से हम लोग उसकी दूरी को ज्ञात करेंगे। चलिए दोस्तों, उसके बाद जो सेकेंड है अवनयन कोण। अवनयन कोण को भी इससे मापा जाता है, इसका झुकाव को मापा जाता है कि कितनी डिग्री पे ये जो वस्तु है वह झुकी हुई है। तो देखिए उन अवनयन कोण का मतलब क्या होता है कि ये हमारा क्षैतिज तल है और इसमें जस्ट उन्नयन का उल्टा हो जाता है। इसमें हम लोग नीचे से देख रहे थे, इसमें हम लोगों को कहाँ से देखना है, ऊपर से देखना है दोस्तों। जी हाँ, कहाँ से देखना है, ऊपर से। जब हम लोग देखना शुरू करेंगे नीचे की ओर, कहाँ देखना है, नीचे की ओर देखेंगे तो इसके समानांतर जो ए वाला कोण बनेगा, यहाँ पे ये जो कोण बनेगा दोस्तों, इसी को बोला जाता है अवनयन कोण। कौन सा कोण बोला जाता है, अवनयन कोण। अर्थात एक लाइन में हम लोग बोल सकते हैं कि जब हम लोग किसी वस्तु को ऊपर देखते हैं, कोई वस्तु ऊपर रखी होती है और वहाँ पे जब कोण बनता है तो उसको उन्नयन कोण बोलते हैं, और जब नीचे कोई वस्तु है तो वहाँ पे हम लोग देखते हैं तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, अवनयन कोण। दोस्तों इससे क्या होता है, तो इससे कोणों को मापा जाता है। जो पृथ्वी के सापेक्ष कोई भी वस्तु गुरुत्वीय त्वरण के कारण या फिर गुरुत्व बल के कारण झुकी होती है, उन कोणों को मापने के लिए इस क्लाइनोमीटर का उपयोग किया जाता है, कोणों का माप किया जाता है। पूछा, पूछा जाएगा सवाल कि भारतीय क्लाइनोमीटर का उपयोग कहाँ पे किया जाता है, तो पृथ्वी के सापेक्ष किसी वस्तु के झुकाव को ज्ञात करने के लिए, फिर से सुनिए, पृथ्वी के सापेक्ष किसी वस्तु का झुकाव को ज्ञात करने के लिए हम लोग किसका यूज़ करते हैं दोस्तों, भारतीय क्लाइनोमीटर का यूज़ करते हैं। चलिए अब हम लोग देखते हैं, तो इसको ये जो है शुरू से अंत तक आपको पूरा पूरा लिख लेना है अपने फाइल में। भारतीय क्लाइनोमीटर, इसका सामान्य परिचय लिखना है, सामान्य परिचय मतलब किसको हम लोग कहते हैं और इसका यूज जो है क्या चीज़ है। उसके बाद देखिए दोस्तों आगे क्या चीज़ है, आगे है parts of Indian clinometer. Indian clinometer का भाग कौन कौन सा है, तो सबसे इसके जो है इंडियन क्लाइनोमीटर के निम्नलिखित प्रमुख अंग होते हैं। पहला है आधार प्लेट, जिसको इंग्लिश में बेस प्लेट बोला जाता है दोस्तों। पहला क्या है, आधार प्लेट है, बेस प्लेट। दूसरा है पीतल की छड़, पीतल की छड़ होती है इसमें। उसके बाद नेत्र फलक को या फिर दृश्य वेदिका होती है, नेत्र फलक व दृश्य वेदिका होती है, आई when and object when. चलिए आगे है 4 नंबर सरकवा फ्रेम। क्या होता है सरकवा, इंग्लिश में बोला जाता है स्लाइडिंग फ्रेम। फ्रेम को सरकाया जाता है इसलिए इसका नाम है सरकवा।
आगे है समतलन पेंच, लेवलिंग स्क्रू जिसको हम लोग बोलते हैं, लेवल जिसे किया जाता है। और लेवल नलिका, लेवल ट्यूब जो होती है जिसे देखा जाता है, उसमें बुलबुला बना हुआ रहता है बीच में कि हम लोग लेवल जो है लेवल पे पहुंचा है कि नहीं पहुंचा है। जी हाँ दोस्तों, ये जो है देखिए यहाँ पे मैंने इसका डायग्राम बताया है कि इसका जो डायग्राम है कौन कौन सा अंग रहता है इसका, एक बार देख लीजिए। उसके बाद इसको हम लोग जूम करके देखते हैं। जूम करने के बाद देखिए कौन कौन सा अंग होता है इसमें, तो आप लोगों को सीधा सीधा दिखाई दे जाएगा कि इसमें जो है ऊपर एक स्केल लगा हुआ है। देखिए उसको फिक, फिक्स करने के लिए क्या है तो रैक एंड पिनियन है, उसके बाद हॉरिजॉन्टल वायर रहता है, स्लाइडिंग फ्रेम रहता है, उसके बाद ऑब्जेक्ट वेन है, वर्टिकल स्लाइड है, तो बहुत सारे आई होल है दोस्तों। यहाँ पे देखिए ये जो है आई होल, आई होल है यहाँ पे हम लोग जिससे क्या करते हैं, देखने का काम करते हैं, आई होल। चलिए दोस्तों, तो इसका जो है बहुत सारा पार्ट होता है, बहुत सारा पार्ट ये सब भी है। देखिए यहाँ पे लेवलिंग स्क्रू है, ये वाला जो स्क्रू दिख रहा है वो कौन सा स्क्रू है दोस्तों, लेवलिंग स्क्रू है। उसके बाद क्या है, उसके बाद बहुत सारा चीज़ है इसमें। तो ये जो इसके अंग हैं इसको भी आप लोग नोट कर लीजिएगा कि इसके ये जो है भारतीय क्लाइनोमीटर, इसके कौन कौन से प्रमुख अंग होते हैं। चलिए दोस्तों आगे हम लोग बढ़ते हैं, आगे हम लोग जानेंगे, आगे हम लोग जानते हैं इसके प्रयोग करने की विधि को, इसके प्रयोग करने की विधि को हम लोग जानते हैं कि इसको कैसे प्रयोग किया जाता है। तो देखिए सबसे पहले क्या चीज़ है, तो एक प्लेन टेबल है। क्या लिया गया है, एक प्लेन टेबल लिया गया है। ये वाला जो है क्या दिख रहा है हम लोगों को, प्लेन टेबल दिख रहा है, और इसी में ये ले लिया गया है, मतलब क्लाइनोमीटर ले लिया गया है। अब उससे क्या करते हैं, तो सबसे पहले हम लोग जो हमारा अक्षांश रेखा होता है, अक्षांश होता है, उसको हम लोग क्या करते हैं, तो उसको लेवल करते हैं। इसको लेवल कर लिए ये वाला रेखा को, और इसके सापेक्ष हम लोग देखते हैं कि वस्तु को जब हम लोग ऊपर देख रहे हैं तो कितना डिग्री का झुकाव है, और जब वस्तु को हम लोग नीचे की ओर देख रहे हैं तो नीचे कितना डिग्री का झुकाव है। इसी के द्वारा ये जो एंगल है उसकी दूरी को हम लोग क्या कर लेते हैं, मेजरमेंट कर लेते हैं, माप लेते हैं और माप करके नोट कर लेते हैं दोस्तों। चलिए नीचे से भी इसका हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस नापा जाता है। अगर हम लोगों को हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस जो है उसको मापना है तब कैसे मापेंगे हम लोग, तो जो नीचे वाला लाइन रहता है, जहाँ से जिस पॉइंट से मैंने स्टार्ट किया है ये जो प्लेन टेबल, उसमें साहू लगा हुआ रहता है, यहाँ से नाप के जो मेन पॉइंट है फर्स्ट पॉइंट, वहाँ से जो अंतिम दूरी है उसको हम लोग माप लेंगे और हम लोगों को इसका जो दूरी है वो पता चल जाएगा दोस्तों। तो इसका फोटो है, इसका फोटो भी आप लोगों को बना लेना है। जी हाँ दोस्तों, तो इतने सारे चीज़ हम लोगों ने यहाँ पे देखा भारतीय क्लाइनोमीटर के बारे में कि भारतीय क्लाइनोमीटर कहते किसको है, काम क्या करता है और इसके कौन-कौन से अंग होते हैं और इसको उपयोग करने की विधि क्या है, कैसे हम लोग उपयोग करते हैं। तो दोस्तों आपको पहले ही बता दिया था कि इसको प्लेन टेबल पर रखकर उपयोग किया जाता है।
चलिए अब हम लोग आगे जो है, तो दोस्तों इसको यहीं तक लिखना है, ठीक ना। ये जो फाइल टू बनाइएगा आप लोग, क्वेश्चन नंबर टू फाइल का, उसमें इतना ही सारा चीज़ लिखना है भारतीय क्लाइनोमीटर के बारे में, ज़्यादा नहीं लिखना है। चलिए दोस्तों, अगर वीडियो आपको पसंद आया होगा तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा दोस्तों। चलिए फिर मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में अगले प्रैक्टिकल के साथ। जय हिंद।